सभी प्यारे दोस्तों को anuj sir का एक बार प्यार भरा नमस्कार। 2021 का मैंने जो पेपर का ऑपरेशन किया था, उस ऑपरेशन का आज हम लोग उसकी स्टिचिंग कर लेते हैं, यानी कि जान लेते हैं कि आखिरकार 2021 के पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे, किस चैप्टर से, ये तो मैंने बताया था, लेकिन कितने क्वेश्चन आए थे ये नहीं बताए थे। और आपको ख़ास बात एक बार बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो एग्जामिनर यानी कि जो पेपर एक्सपर्ट था, उस पेपर एक्सपर्ट की क्या खास बात थी वो भी आप आज जान लीजिए, छोड़िए बिल्कुल नहीं, क्योंकि कारण ये है कि ये पेपर आपको बताएगा कि हमें 2024 के लिए कैसे अलर्ट रहना पड़ेगा और किन चीज़ों पर विशेष तौर से ध्यान देना पड़ेगा। एटॉमिक स्ट्रक्चर से केवल एक क्वेश्चन मात्र आया था, ध्यान दीजिए, यानी कि खतरे की घंटी ये था कि हमने तैयारी पूरी स्ट्रक्चर ऑफ एटम से की थी, लेकिन हमें क्वेश्चन केवल वहाँ पर एक ही दिखाई दिया। तो ये एक सोचने वाली बात है, और सोचने वाली बात ये भी है कि आखिरकार आप अब आगे की तैयारी में क्या परिवर्तन करें, ये भी वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा। एस ब्लॉक के एलिमेंट से चार क्वेश्चन थे, यानी कि एस ब्लॉक से चार दिए इन्होंने। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि एस ब्लॉक को इन्होंने चार लिया। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जो एक्सपर्ट था 2021 का क्वेश्चन पेपर का जो एक्सपर्ट था, उसने इस बात पर विशेष जोर दिया है कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री is important. मतलब तो उसका साफ इंडिकेट हो रहा है कि उसने पेपर पर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर बहुत जोर दिया, फिजिकल पे भी जोर दिया, वो भी थर्मोडायनेमिक्स पर। तो थर्मोडायनेमिक्स में आपको दिखाई दे रहे होंगे नौ क्वेश्चन टोटल उसने उठा करके रख दिए। पॉलीहाइड्रोकार्बन्स में पाँच क्वेश्चन रख दिए। और अगर आगे बढ़ता हूँ इसी सीरीज़ में तो केमिकल काइनेटिक्स से आपको चार क्वेश्चन दिखाई दिए, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से चार दिखाई दिए, हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट से भी चार दिखाई दिए, लेकिन हेलो एल्केन हेलो एरीन से केवल बच्चा दो ही, एक ही क्वेश्चन था। मैंने पूरे पेज पर को आपको समझाया, लेकिन हमें केवल एक ही क्वेश्चन दिखाई दिया वहाँ पर। रिएक्शन, अगर मैं बात कर रहा हूँ रिएक्शन मैकेनिज्म की, तो रिएक्शन मैकेनिज्म में भी मुझे केवल आठ क्वेश्चन दिखाई दिए, मतलब स्टैंडर्ड अच्छा था, बहुत ही अच्छा स्टैंडर्ड था। और थर्मोडायनेमिक्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो थर्मोडायनेमिक्स का स्टैंडर्ड तो ज़बरदस्त था, यानी कि ये धांसू था बिल्कुल। आपका आपको मैं अपने शब्दों में कहूँ तो ये धांसू था बिल्कुल। यहाँ पर सिंपल ये कह सकता हूँ कि वाकई में PGT लेवल को ये टच नहीं कर रहा था, PGT अब अब चला गया था। और यहाँ पर आइए गैसेस स्टेट में छः क्वेश्चन को दायरा दिया गया, कैटालिसिस में दो को दिया गया, हाइड्रोकार्बन में मात्र दो क्वेश्चन जो एक एल्केन में से था और एक एल्काइन में से था, जबकि यहाँ से कम से कम छः क्वेश्चन होने चाहिए थे, तीन एल्केन से और तीन एल्कीन और एल्काइन से मिला करके होने चाहिए, टोटल छः तो होने ही चाहिए थे, लेकिन केवल क्वेश्चन दो थे। बच्चों ने जबकि हाइड्रोकार्बन पर खूब तैयार किया, हेलो एल्केन पर भी खूब तैयार किया, एल्कोहल फिनॉल ईथर पर भी तैयार किया, लेकिन कोई क्वेश्चन नहीं आया।
उसके बाद एंजाइम पर चले जाते हैं, एंजाइम पर दो क्वेश्चन उठा करके साहब ने डाले थे। और इसी बात को अगर मैं देखूं आगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड में पाँच क्वेश्चन दिखाई दिए जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ पर डिपेंडेंट थे। आयनिक इक्विलिब्रियम में पाँच क्वेश्चन थे, अल्कोहल में केवल एक क्वेश्चन नो यूज़, कोई मतलब नहीं था, एक क्वेश्चन था केवल यहाँ से, मतलब बच्चों ने खूब पढ़ा था लेकिन समझ में नहीं आया। एल्डिहाइड कीटोन को देखता हूँ तो छः क्वेश्चन दिखाई दिए। फोटो यानी कि अगर छः और चार पाँच ये मिला लेता हूँ तो टोटल ग्यारह क्वेश्चन मुझे कार्बोक्सिलिक एसिड एल्डिहाइड कीटोन से दिखाई दिए। फोटो केमिस्ट्री से भी मुझे तीन क्वेश्चन दिखाई दिए। और डीएफ ब्लॉक अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ मास्टर ही दिखाई दे रहा है, पूरी मास्टरी यहीं पर दिखाई दे रही है। डीएफ ब्लॉक को अगर मैं नोट कर पा रहा हूँ आठ क्वेश्चन है, कोऑर्डिनेशन में बारह, टोटल बीस क्वेश्चन। बताओ एक चैप्टर से बीस क्वेश्चन दिए हैं साहब ने, इसका ध्यान दीजिए। तो यानी कि बीस चैप क्वेश्चन एक ही चैप्टर से दे, डीएफ ब्लॉक कोऑर्डिनेशन तो एक ही चैप्टर मान के चलिए आप, क्योंकि इनऑर्गेनिक की जान माना जाता है और यहीं से उन्होंने बीस क्वेश्चन दाग दिए तुरंत ही। कोलाइडल सॉल्यूशन को देखता हूं तो दो क्वेश्चन गए, एरोमेटिक से जा रहा हूं तो पाँच गए, हेट्रोसाइक्लिक से चार गए। पी ब्लॉक को अगर देख पा रहा हूं तो पी ब्लॉक में मुझे नौ क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। यानी कि अगर मैं ओवरऑल आपसे बात करना चाहूँ तो यहाँ पर ये बोल सकता हूँ, बहुत अच्छे से आपको बता सकता हूँ कि कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री जो थी पूरी एमएससी लेवल को टच कर रही थी, लेवल इसका एमएससी था, ये आप अभी से जान लीजिए। और अगर मैं पीडीएफ यानी कि अगर मैं कोऑर्डिनेशन से देखता हूँ तो 20 प्लस कोऑर्डिनेशन डीएफ से 20 मान लीजिए, पी ब्लॉक से 9 मान लीजिए, एस ब्लॉक से 3 मान लीजिए, टोटल अगर मैं देख पा रहा हूँ तो मुझे ये क्वेश्चन कितने दिखाई दे रहे हैं, उनतीस ये हो गए, यानी कि टोटल सॉरी ये चार क्वेश्चन थे, चार थे तो टोटल थर्टी थ्री क्वेश्चन मुझे दिखाई दिए हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एसपीडीएफ से। तो एसपीडीएफ ब्लॉक अगर आप तैयार करते हैं एसपीडीएफ ब्लॉक, तो यहाँ से पूरे थर्टी थ्री क्वेश्चन का दायरा मिलेगा आपको। सॉल्यूशन से तीन दिखाई दिए, केमिकल बॉन्डिंग से तीन दिखाई दिए, आगे क्वेश्चन नहीं थे इसमें। सॉलिड से केवल दो क्वेश्चन, डाई से केवल एक, फिनॉल नेग्लेक्ट कर दिया, एक ही क्वेश्चन देकर के काम चलाया। रेडियो एक्टिविटी से एक क्वेश्चन, इक्विलिब्रियम से एक क्वेश्चन, फेज रूल से एक क्वेश्चन, सरफेस केमिस्ट्री से एक क्वेश्चन, हार्मोन से एक क्वेश्चन दिया। तो यहाँ ओवरऑल रिजल्ट ये समझ में आया कि एक्सपर्ट इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ही था, उसे फिजिकल से भी प्यार था, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से भी प्यार था। नब्बे क्वेश्चन अगर मैं नोट कर पा रहा हूँ तो 125 क्वेश्चन जो होते हैं, 125, 125 में से साफ-साफ मान के चलिए 40 क्वेश्चन जो थे वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से चले गए। और अगर मैं 40 क्वेश्चन की बात करता हूँ तो 40 ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से चले गए और फिजिकल केमिस्ट्री से रिमेनिंग अगर नोट कर पा रहा हूँ तो चालीस के यहाँ पर तो शायद अगर जोड़ पाऊँगा, टोटल निकालूंगा तो 45 के आसपास जाएगा। तो यहाँ पर पचासी क्वेश्चन यही हो गए और रिमेनिंग आपका चालीस क्वेश्चन अगर मैं नोट कर पा रहा हूँ, पचासी सौ और चालीस एक सौ पच्चीस, पंद्रह और तीस ज़्यादा हो जाएंगे। मानी कि यहाँ पर मुझे रखना चाहिए, ये हो गए आपके कितने क्वेश्चन हो गए, ये हो गए आपके पचासी, एट्टी फाइव क्वेश्चन हो गए, एट्टी फाइव और पंद्रह।
85 और 15 हो गए आपके इधर 100 और 25, ठीक है। तो यानी कि लगभग और लगभग 40 क्वेश्चन अगर मैं सोच पा रहा हूँ तो 40 क्वेश्चन जो है वो हो जाते हैं लगभग फिजिकल केमिस्ट्री के। लेकिन ये जो एवरेज जो जा रहा है वो तो ठीक जा रहा है, लेकिन ऑन एन एवरेज अगर टोटल देखते हैं तो फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक में जो अनइक्वलिटी दिखाई है साहब ने वो गलत किया है। यानी कि क्वेश्चन थर्मोडायनेमिक्स में से 9 उठा रहे हो आप, है ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में से अलग अलग चैप्टर से कुछ चैप्टर तो आपने फिजिकल में ब्लैंक जाने दिए, जैसे सॉल्यूशन में भी नहीं आपने बहुत काम किया, सरफेस में एड्सॉर्प्शन है, कैटालिसिस से भी आपने केवल 2 ही उठाए, चलो ठीक है, फिनॉल तो देख लेते हैं आप कम से कम, यानी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपने 40 ही का दायरा और 45 का दायरा छुआ, थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए था। खैर कोई बात नहीं, वो आपका काम था, मेरा काम नहीं। मुझे तो अपने बच्चों को सावधान करना है कि अगले बार ऐसे अगर पेपर कोई सेट करता है तो मान के चलिए कि फेल परसेंटेज बढ़ा देगा। इस पेपर को अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पर NET J R F C S I R को क्वालिफाई किए हुए बच्चे जो है वो भी फेल हुए थे, फेल हुए थे। और तदर्थ के लिए तो ये साइनाइड का काम किया था, पोटेशियम साइनाइड का, और उसने आज तक उनको उभरने नहीं दिया। खैर इससे हमारा कोई लेना देना नहीं, लेकिन ये पेपर उनके लिए भी था जो तदर्थ शिक्षक थे, और इतना हार्ड पेपर था कि शायद ये अपने 2-3 बार और मेहनत करते, 2-4 साल और करते, तब भी इस पेपर को नहीं निकाल सकते थे, क्योंकि शिक्षा इनसे बहुत दूर जा चुकी थी। इसलिए इस शिक्षा में तो थे लेकिन वाकई में अपने सब्जेक्ट को भूल चुके थे। खैर इनसे हमें कोई बहुत बड़ी वो नहीं है, इनके ऊपर हमारा ये होना चाहिए कि ये विचारों के साथ में अन्याय तो हो ही गया। खैर पेपर टफ था और नहीं पढ़े, ये इन्होंने अन्याय किया था, तो यहाँ पर मुझे बहुत डिस्कशन नहीं, लेकिन पेपर का स्टैंडर्ड अगर मैं नोट कर पा रहा हूँ तो पेपर का स्टैंडर्ड यहाँ पर टफ था, और टफेस्ट का मतलब था टफनेस मैक्सिमम लेवल पर थी। और 2021 से अगर मैं 24 में जाने की कोशिश करूँगा तो 2021 से 24 में आने वाला पेपर टफ होगा, हाई स्टैंडर्ड रखेगा। और इन्होंने जो काम किया वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर बहुत किया है, तो अब हमें इक्वलिटी जो दिखाई देनी चाहिए वो ये समझ में नहीं आनी चाहिए कि इनऑर्गेनिक से 33 दिखाई दिए, फिजिकल से 15 दिखाई दिए, रिमेनिंग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी, लेकिन मेन इन इनऑर्गेनिक और फिजिकल में कौन-कौन से चैप्टर इन्होंने उठाए थे। Solid structure of atom, periodic table को तो ना ही मान के चलिए, ख़त्म कर दिए इस चैप्टर को, कोई मतलब नहीं छोड़ा इन्होंने, कोई बात नहीं। लेकिन हाँ, अब हम बात कर रहे हैं कि इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। थर्मोडायनेमिक्स पर विशेष तौर से ध्यान दीजिए, क्योंकि ये एमएससी लेवल की आई थी। पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन ये भी एमएससी लेवल का आया था, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड ये भी एमएससी लेवल का था, डीएफ ब्लॉक ये भी एमएससी लेवल का था, और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ये भी एमएससी लेवल का था। पी ब्लॉक बीएससी लेवल को टच किया इन्होंने, और गैसियस स्टेट को इन्होंने टच किया है भाई साहब बीएससी लेवल पे। पच्चीस परसेंट पच्चीस परसेंट पीजी लेवल उठाया, लेकिन ये पीजी लेवल बहुत ही हार्ड उठाया था इन्होंने, ये भी मैं बता दे रहा हूँ। 25% जो ग्रेजुएशन लेवल उठाया।
ये भी हार्ड लेवल था। और अगर मैं बात करता हूँ जेई नीट केवल 50 परसेंट उठाया तो ये भी हार्ड था। ओवरऑल पेपर केवल 85 क्वेश्चन जिनके थे, 85 से 90 क्वेश्चन जिनके करेक्ट थे, उन लोगों को सिलेक्शन के दायरे में इन्होंने उठा लिया। यानी आने वाला पेपर में अगर आपको सावधान रहना पड़ा तो मैं आपको बोल सकता हूं कि जो 2021 का पेपर था उनमें अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एमसीक्यूज़ को प्रेफरेंस दी गई, यानी पेपर में अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन था जिसके लिए उनको सावधान रहना चाहिए था। और 2024 का जो पेपर होगा इसमें अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए और अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ने ही बच्चों की परसेंटेज को गिराया। तो 2024 में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो अपनी एनसीईआरटी बेस स्टडी को यूजी और पीजी लेवल पर ले आइए, उसी से बेस क्वेश्चन करिए, टफनेस को बढ़ाइए, ज़्यादा से ज़्यादा जो कठिन क्वेश्चन हो सकते हैं उनको करिए, तभी आप 2024 में पार पा पाएंगे। क्योंकि इसके नोटिफिकेशन में ये निश्चित हो जाएगा कि अब हमारे लिए सिलेबस क्या होगा, यानी कि अगर सिलेबस एनसीईआरटी बेस रहता है और राज्य शिक्षा सेवा चयन बोर्ड इसकी परीक्षा कराता है तो फिर पेपर का लेवल बहुत बेस्ट होगा और आप यूपी PGT क्वालिफाई करेंगे। लेकिन अगर अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन रहा तो उसके लिए भी अलर्ट रहिएगा, क्योंकि 2021 का पेपर ये ज़रूर बता रहा है कि हमें इन टॉपिक्स पर जो आपके सामने ग्रीन कलर से दिखाई दे रहे हैं इन पर बहुत तर, अच्छे तरीके से फोकस करना पड़ेगा और तभी हम यूपी PGT एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर पाएंगे। तो इन टॉपिक्स पर विशेष तौर से फोकस करिए और 2024 में आपको घबराना नहीं है, क्योंकि 2024 का पैटर्न बदला हुआ मिलेगा और जो केंद्रीय विद्यालय और नवोदय पैटर्न पर परीक्षा होगी। अगर आप ये मानते हैं कि इस पेपर को ओवरऑल देखने की कोशिश करिए तो आपको ज़रूर दिखाई देगा कि यहाँ पर जो एक्सपर्ट था वो इनऑर्गेनिक का लवर था, 100% उसने इनऑर्गेनिक पर बहुत फोकस किया और फिजिकल केमिस्ट्री में भी वो टॉपिक उठाए जो अच्छी खासी टफनेस को लिए हुए थे। तो आपको सावधान रहना चाहिए ऐसे पेपर लवर से, क्योंकि ये जो लोग होते हैं इनको बच्चों की किसी भी तरीके से कोई परवाह नहीं होती है। ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करके अपने आप की वाहवाही लूटेंगे कि भाई हमने तो बड़ा अच्छा पेपर बनाया, लेकिन शायद ये बच्चों के लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित हो जाता है। तो जो एमएससी किए हुए लोग थे, जो नेट क्वालिफाई थे, जो जो ऑलरेडी तैयारी कर रहे थे नेट के, उन बच्चों से भी ये पेपर बहुत ज़्यादा सॉल्व नहीं हो सका, हो, हो पाया और अल्टीमेट वो लोग असफल हो गए। तो ये पेपर बहुत ही टफ था, इसीलिए इस पेपर से ही हम अपने आप को आंकें और जानें कि आखिरकार पेपर की तैयारी 2024 में हमें अलर्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि 2024 में अगर आप अलर्ट रहेंगे तो फिर मान के चलिए कि सफलता आपको 100% मिलेगी। और ये एनसीईआरटी बेस पेपर 2024 के नोटिफिकेशन से आपको पता लग जाएगा। तो 100% आप तैयारी पर लगे रहिए, इन विशेष टॉपिक पर विशेष ध्यान दीजिए, तभी आप 2024 में सफल होंगे, इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो वीडियो की जो टोटल नोटिस नोट करने वाली बात है उनको नोट कर लीजिए और अपने साथियों को ये ज़रूर बताइए कि 2024 में अलर्ट रहना है तो को पे, क्वेश्चन पेपर के अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के साथ साथ आपको कुछ हार्ड टॉपिक भी तैयार करने पड़ेंगे, तभी आप 100% 2024।
का एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर पाएंगे। तो 2024 अगर क्वालिफाई करना है तो 21 से सबक ले लीजिए और 2024 में अगर बेस्ट परफॉर्मेंस करनी है तो जो मैंने टॉपिक गिना है इन पर विशेष तौर से ध्यान दीजिएगा। तैयारी करने के लिए हमारे ऐप पर भी आ सकते हैं। ऐप का नाम है aroma chemistry classes. Thank you.